ये है हमारा पोको का F6 device और इसके लिए यहाँ पे HyperOS ZK 6.1 का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जिसे मैं यूज़ कर रहा हूँ करीब करीब वन डे से ऊपर हो चुका है। और इसके क्या प्लस पॉइंट है, क्या माइनस पॉइंट है, क्या क्या चीज़ें मुझे ऐसे देखने को मिली जो कि आपको जानना ज़रूरी है इसे इंस्टॉल करने से रिलेटेड पहले। तो भाई उसके लिए वीडियो को वॉच कर लेना ताकि आपको सारी चीज़ें पता चल सके। चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो यार लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट आपको मिलते रहे। और हाँ, एंड्रॉयड 16 का एक पहला हाइपर ओएस अपडेट आ चुका है इस डिवाइस के लिए, जिसे मैं टेस्ट करने वाला हूँ और सब कुछ सही रहा तो वीडियो मिल जाएगा, तो उसका वेट कर लेना और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब भी कर लेना। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने ए आई डायनेमिक का यूज करते हुए वॉलपेपर को एनिमेट किया है, जो कि काफ़ी सही काम कर रहा है। और ये वॉलपेपर आपको मेरे वॉलपेपर चैनल पे मिल जाएगा ऑन telegram. अनलॉकिंग एनिमेशन काफ़ी सही है और इस बार है जो यहाँ पे जो आइकन है ये सारे कुछ नया ऐड किए गए हैं, पहले हमेशा एक जैसे मिलते थे बट इस बार मुझे कुछ नया देखने को मिला। बाकी अनलॉकिंग एनिमेशन वगैरह काफ़ी सही देखने को मिलता है, नो इशूज। बाकी यहाँ पे ऐप्स आइकन वगैरह सही है, स्मूथनेस काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, ऐप्स ओपनिंग वगैरह भी आपको सही मिलता है। बाकी हम आते हैं अपने माई डिवाइस के अंदर, तो यहाँ पे आपको 6.1 देखने को मिल जाता है जेटके का, जहाँ पे ऑल स्पेक्स वगैरह आप देख सकते हो। और यहाँ पे ये रन कर रहा है हमारा 2.0.107 चाइना बेस है। और यहाँ पे एंड्रॉयड 15 5 मंथ का सिक्योरिटी पैच वगैरह आपको दिखाई देता है। इस पर अगर मैं लॉन्ग प्रेस करता हूँ कुछ इस तरीके से, इसके लुक में आपको चेंजिंग देखने को मिलेगा, जो कि ये भी एक नया फीचर्स ही है। बाकी यहाँ पे जो कि सेटिंग का स्मूथनेस है वो आपको ओवरऑल काफ़ी सही देखने को मिलता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। अनदर सेटिंग के अंदर आते हैं तो यहाँ पे मल्टी लैंग्वेज आपको सपोर्ट मिल जाता है, सर्कल टू सर्च आपको देखने को मिल जाता है जो कि प्रॉपर काम कर रहा है। बाकी यहाँ पे आपको फ्लोटिंग विंडो और बाकी अदर ऑप्शन है ना वो आपको देखने को मिलता है। बैटरी के अंदर हम बात करते हैं तो यहाँ पे मैंने इसे प्रोफेशनल मोड पे डाल रखा था। यहाँ पे आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिल जाता है जो कि सही है और अच्छे से काम भी कर जाता है। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका वर्किंग है। डार्क मोड के अंदर हम बात करें इंडिविजुअल ऐप की, तो यहाँ पे सारे ऐप आपके लिस्टेड रहते हैं, काम करते हैं, दिक्कत नहीं आती। ऑटो ब्राइटनेस भी आपका वर्किंग है। बट ऑटो ब्राइटनेस से रिलेटेड मुझे एक चीज़ यहाँ पे नोटिस हुई है कि जब आप इसे ऑटो पे रखते हो तो ओवरऑल ठीक ठाक काम करते हुए नजर आता है, लेकिन जब आप इसे स्लाइड करोगे ना तो यहाँ पे स्मूथली स्लाइड नहीं हो रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे हो ना, यहाँ पे परसेंटेज के हिसाब से स्लाइड हो रहा है, 30, 40, 60 कुछ इस तरीके से। तो ये मुझे एक बग लगा, जबकि बाकी हाइपर वगैरह में MIUI में इस तरीके से नहीं होता, ना ही कस्टम रोम में होता है। बट यहाँ पे परसेंटेज वाला सिस्टम ऐड किया गया है जो कि मुझे पसंद नहीं आया। यहाँ पे डायरेक्ट हाई हो जा रहा है, यहाँ पे डायरेक्ट लो हो जा रहा है और ये चीज़ आप नोटिस कर पा रहे हो कैमरे के अंदर। तो ऑटो में भी ये चीज़ें मुझे नोटिस हुई है और यहाँ पे जब मैं इसे मैनुअल करूँ तो भी ये चीज़ें नोटिस हुई है। तो वीडियो के टाइम पर मे भी आपको ब्राइटनेस से रिलेटेड दिक्कत आएगी। जबकि यहाँ पे अगर बात करें तो इस जगह पे ये है जो हमारा सही काम कर रहा है, देख सकते हो यहाँ पे हमारा वर्किंग है, लेकिन इस जगह पे उतने अच्छे से काम नहीं कर रहा है। तो मे भी दोनों को एडजस्ट होने की ज़रूरत है, जो कि छोटा सा मैं कह सकता हूँ कमी रह गया है। बाकी यहाँ पे रिफ्रेश रेट वगैरह मेरा बाय डिफॉल्ट पे ही है, आप चाहो तो इसे अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, जो कि 1 से लेके 120 तक दिया गया है, अच्छी बात है। बाकी एडवांस टेक्सचर्स वगैरह आपको मिलते ही मिलते हैं। यहाँ पे जो कि लॉन्चर दिया गया ना वो एडवांस वाला आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे सर्च का, ब्लर का है, डबल टैप का है, यहाँ पे रिमूव विजेट्स लिमिटेशन वगैरह का है, रो एंड कॉलम का आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम आते हैं आइकन साइज के ऊपर तो यहाँ पे डॉक के कस्टमाइजेशन दिए गए हैं जो कि आप कस्टमाइज कर सकते हो, काफ़ी सही तरीके से यहाँ पे मिल जाता है। बाकी आईफोन वाला एनिमेशन वगैरह है, ब्लर के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे आप चाहो तो इसे आईफोन स्टाइल में रख सकते हो जो कि बिल्कुल ही सही तरीके से काम करता है। लेकिन यहाँ पे एडवांस लॉन्चर आ जाने की वजह से मे बी आपको ऐसा फील हो सकता है अगर आप एक हार्डकोर डिवाइस यूजर्स हो तो कि स्मूथनेस के अंदर थोड़ी बहुत कमी है। तो अगर आप इसे ठीक करना चाहते हो तो ऑलरेडी यहाँ पे एक अनदर लॉन्चर दे दिया गया है ताकि आप वो चीज़ें फिक्स कर सको। तो यहाँ पे सिंपल आपको जो लॉन्चर को अपडेट कर लेना है और आपका जो सिस्टम डिफ़ॉल्ट वाला लॉन्चर आ जाएगा, जिसकी वजह से आपको स्मूथनेस के अंदर कमी नहीं आएगी, वो इंप्रूव हो जाएगा। और एड ऑन के रूप में कुछ और फाइलें दी गई है जो कि मैं आपको अपने telegram पे दे दूंगा। बाकी यहाँ पे आपको सारी चीज़ें वर्किंग देखने को मिलती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आता है। बाकी लॉक स्क्रीन पे यहाँ पे वही बेसिक से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि बिल्कुल ही सही है। पर्सनलाइज के अंदर हम यहाँ पे आते हैं तो ये डायनेमिक वॉलपेपर जो कि मैं यूज कर रहा हूँ, आप ले लेना, telegram से निकाल लेना। बाकी यहाँ पे आपको जो ए ओ डी से रिलेटेड वही सारे कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाते हैं जो कि आप अक्सर जो यूज करते हो, तो इसमें कोई भी चेंज नहीं करा गया है। जिस लॉन्चर की बात कर रहा था वो ये रहा लॉन्चर हमारा, जिसे आपको सिंपल अपडेट कर लेना है। इस तरीके से ऐसे आप यहाँ पे अपडेट करोगे ना तो आपको जो एडवांस लॉन्चर दिखाई दे रहा था वो हट जाएगा और ये वाला लॉन्चर आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। और हाँ, यहाँ पे जो आप देखोगे जो हमारा कंट्रोल सेंटर ये भी मॉडिफाइड है, जहाँ पे कुछ इस तरीके कस्टमाइजेशन का बटन है जिस पर टाइप करने के बाद कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स आपके सामने आ जाते हैं, जहाँ पे आप अपने हिसाब से इसे कस्टमाइज कर सकते हो, बढ़ा सकते हो, क्या क्या शॉर्टकट होने चाहिए वो भी आप यहाँ पे बदल सकते हो। और ये सारी चीज़ें बदलने के बाद एक बार बस सिस्टम यूआई को आप रीस्टार्ट कर लेना, जो कि यहाँ पे आइकन दिया गया है। कैलकुलेटर मैंने ऐड कर दिया भाई, रीस्टार्ट का आइकन कहाँ गया हमारा, तो इधर आते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाता है सिस्टम यूआई रीस्टार्ट का, ठीक है। इसे मैं हटा देता हूँ, ऐड कर लेते हैं। और जैसे मैं यहाँ पे इसे करूँगा, यहाँ पे जो चेंज आपने किया है कंट्रोल सेंटर के अंदर वो आपको दिखाई दे देगा कुछ ही सेकंड के अंदर। यहाँ पे भाई मैंने अनलॉक किया, अब आप यहाँ पे देखो ये कंट्रोल सेंटर में बदलाव आ गया। और फर्स्ट टाइम यहाँ पे आपको हल्का सा लैग जैसा देखने को मिलेगा, बस उसके बाद अब नहीं देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो ये कंट्रोल सेंटर आपको अच्छा लग रहा है तो आप इसका बेनिफिट ले सकते हो, अदरवाइज आपको इसे और स्मूथ करना है और सिंपल सा चाहिए तो इसका भी प्लगइन दिया गया है, बस इसे आपको यहाँ पे इस तरीके से अपडेट कर लेना है। जैसे आप ये अपडेट करोगे आपका है जो नॉर्मल और ऑफिशियल वाला कंट्रोल सेंटर आपके फ़ोन के अंदर वापस से इन हो जाएगा। और ये फर्स्ट टाइम फिर से लैग हुआ, जब भी आप फर्स्ट टाइम करोगे हल्का सा दिखाई देता है, उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप है जो यहाँ पे कंट्रोल सेंटर को भी नॉर्मल कर सकते हो और जो आपका यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर है उसे भी आप नॉर्मल कर सकते हो। यहाँ पे देखो कि सेटिंग जो इतनी सारे दिखा रहा था मैं वो सारी हट चुकी है और इस लॉन्चर की वजह से अब आपको फ़ोन के अंदर थोड़ा ज़्यादा और बेटर स्मूथनेस फील होगा। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। अब रही बात यहाँ पे जेटके के अंदर से क्या कुछ दिया गया एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन, तो स्टेटस बार के अंदर आपको यहाँ पे अलग अलग है जो कई सारे स्टाइल दिए गए हैं नाइन तक। यहाँ पे वाईफाई सिग्नल, डेटा सिग्नल वगैरह चेंज करने का ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। साथ साथ यहाँ पे डिसेबल प्राइवेसी चिप का ऑप्शन मिल जाता है। एडवांस सेटिंग के अंदर आपको 120 डिसेबल का, फिंगरप्रिंट अनलॉक एनिमेशन, जहाँ पे आप देख सकते हो कि ये सारे ऑप्शन हैं जो अलग हैं, जो कि I think पहले नहीं थे। तो इतने सारे नए ऑप्शन हैं जो एनिमी वाले ऐड किए गए हैं, जो कि आपको पसंद आएगा और जिसमें से मैं एक यूज कर रहा हूँ जो कि टॉप पे आ चुका है। तो जो भी आप सेलेक्ट करोगे वो आपके टॉप पे चला जाता है। जैसे अगर मैं फॉर एग्जांपल इसे सेलेक्ट करता हूँ, फिर से इसे अगर मैं ओपन करूँ तो ये आपका टॉप पे आ जाता है नंबर वन पे। तो इस तरीके से ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देती है। बाकी आप ये जो नेट बार वगैरह है उसे कस्टमाइज कर सकते हो, जो कि सही है। कुछ यहाँ पे सोफा वाले फीचर्स मिल जाते हैं, फोटो स्टोरेज का, यहाँ पे पिक्सल वगैरह का, फोटो स्टोरेज वगैरह के अलावा यहाँ पे स्नैपचैट, नेटफ्लिक्स और यहाँ पे की बॉक्स, फिंगरप्रिंट वगैरह का भी ऑप्शन आपको मिल रहा है। कुछ हिडन सेटिंग वगैरह यहाँ पे दिए गए हैं जो कि फ़ोन के अंदर ही रहते हैं, इसे एक जगह रखा गया है, तो यहाँ से इन सभी चीज़ों को भी एक्सेस कर पाओगे। तो जो कस्टमाइजेशन दिया गया है ओवरऑल काफ़ी अच्छा है और आपके हिसाब से खुद का मोटिवेशन भी दिया गया है जो कि मुझे पसंद आया। बट हाँ, एक चीज़ आपको नोटिस हो गई जब आप हार्डकोर यूज करते हो तब, कि जब भी कोई सेटिंग को इस तरीके से टैप करते हो ना तो क्विक ओपन नहीं होता, करीब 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 एक या दो सेकेंड का टाइम ले लेता है। तो ये चीज़ मुझे लगा कि थोड़ा सा और इम्प्रूव होने की ज़रूरत है। जैसे कि आप देख पा रहे हो क्लिक करते ही तो नहीं ओपन होता, कुछ सेकेंड होल्ड करता है, करीब एक सेकेंड या दो सेकेंड। तो ये चीज़ थोड़ी सी और इम्प्रूव हो जाए तो मज़ा सा आ जाएगा, क्योंकि इस रूम के अंदर मुझे और कोई भी कमी नहीं लगी, कोई भी शिकायत नहीं आई है, क्योंकि यहाँ पे बाकी और जो टेस्ट रिजल्ट दिखाने वाला हो ना वो आपको पसंद आने वाला है। तो स्टार्टअप से यहाँ पे ये सिस्टम डिफॉल्ट आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं, बाकी आप नेट के हिसाब से डाल सकते हो। और ये फर्स्ट डे का ही अनटू स्कोर, जहाँ पे आप देखो हीटिंग कंट्रोल में है 46 ही गया है, जबकि ये नॉर्मली 50 तक पहुँच जाता है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा ठीक है, लेकिन सेकेंड जब मैं इसे यूज करता हूँ, चेक करता हूँ, तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाता है और हीटिंग वही फोर्टी ही यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे आप देखो कि तीनों आपको जो पास देखने को मिलता है, तो ये तो भाई आपके लिए बल्ले बल्ले वाली बात हो गई, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सारी चीज़ें आपके रन करेगी अच्छे से। साथ साथ यहाँ पे डिवाइस भी सर्टिफाइड रहता है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और ये फर्स्ट डे का गीकबेंच जो कि काफ़ी अच्छा लगा। नेक्स्ट डे भी मैंने चेक किया तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो काफ़ी सही आपको देखने को मिल जाता है। अनदर मैंने बैटरी को बूस्ट करते हुए परफॉर्मेंस मोड ऑन करते हुए चेक किया तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो रिजल्ट कितना आपको देखने को मिलता है। अनदर यहाँ पे बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 64 के बाद मॉर्निंग में आता है 61, तो यहाँ पे 3% का बैटरी ड्रॉप हुआ है। लेकिन जब मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट क्लिक किया इसका तो यहाँ पे 2% ही दिखाई दिया, बट मान के चलो 3% क्योंकि उधर 3 गिरा है। तो सेवन आवर सेवन मिनट में 3 है, जो कि मैं कहूँगा नॉर्मल है, और ये मैंने आपको शो कर दिया। और ये हमारा नॉर्मल टेस्टिंग सीपीयू रिजल्ट का, जो कि यहाँ पे तीन लाख बहत्तर हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख पैंतीस हज़ार नाइन्टी फोर का परसेंटेज, जो कि ओवरऑल काफ़ी अच्छा है। I know score आपको कम दिखाई देगा, बट देखो स्टेबिलिटी कितनी अच्छी है, जो कि सही है, और ये नॉर्मल टेस्टिंग है। लेकिन जैसे मैं इसे गेम प्रो में डालता हूँ, बूस्ट करता हूँ परफॉर्मेंस, तो चार लाख तीन हज़ार मैक्स जाता है और तीन लाख छप्पन हज़ार मिनिमम, और नाइन्टी का परसेंटेज और एक्यूरेसी भी काफ़ी अच्छी रहती है। तो परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे अच्छा मिल जाता है, जो कि मुझे पसंद आया है। यहाँ पे आपको गेमिंग सेटिंग अनलॉक मिल जाता है, क्योंकि इसके सारे चीज़ें ऐड कर दी गई है। फोटो स्टोरेज आपको अनलॉक मिल जाता है, एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, यहाँ पे डॉल्बी विजन एच डी आर वगैरह भी आपको मिलता है। और हाँ, यहाँ पे बूट लोडर जो लॉक वाला स्पूफ है वो भी ऐड किया गया है, ताकि आप फुल्ली बेनिफिट ले पाओ, क्योंकि कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो कि बूट लोडर अनलॉक के बाद काम नहीं करते, तो वो भी यहाँ पे आपके रन करेंगे। तो ये चीज़ भी यहाँ पे आपको एडवांटेज मिलता है। और साथ साथ चार्जिंग टेस्ट मैंने किया बूस्ट मोड ऑन करके तो नाइन मिनट में 28 परसेंट चार्जिंग गया, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। लेकिन हाँ, यहाँ पे फ़ोन हल्का फुल्का वार्म होता है, ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखना। इसके बाद मैंने एक दो चीज़ और यहाँ पे की है, उसके बाद ये प्रॉब्लम देखने को मिला। ये कैसे आया, तो मैंने अपने फ़ोन का भाई यहाँ पे नेट ऑन कर रखा था, साथ साथ हॉटस्पॉट ऑन कर रखा था और बैटरी को परफॉर्मेंस मोड पे भी मैंने डाल रखा था यहाँ से। उसके बाद जब मैंने अनटूटू को रन किया तो हमारा फ़ोन ओवर हीट हो गया। तो भाई इतनी चीज़ें एक साथ करोगे तो कोई भी फ़ोन रहेगा तो ओवर हीट होगा, तो ये कोई बड़ी शिकायत की बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी परफॉर्मेंस को बूस्ट कर दिया है और हीटिंग वाले काम यहाँ पे कर दिए हैं, जो कि यहाँ पे हॉटस्पॉट ऑन है, डिवाइस कनेक्ट था और यहाँ पे हमारा मोबाइल नेटवर्क वगैरह भी ऑन था। तो ऐसे कंडीशन में कुछ इस तरीके से ओवर हीट आ गया और कुछ सेकंड के अंदर फिर नॉर्मल हो गया और हमारा फ़ोन फिर यूज करने लायक चला गया। तो ये मैं कहूँगा कोई बग नहीं है, एक अच्छी चीज़ है ताकि आपके फ़ोन को ओवर हीट होने से कंट्रोल में रखता है। तो इतना गलत काम करोगे तो भाई ये साइन तो आना ही आना है। तो यहाँ पे भाई रोम मुझे पसंद आया और मेरी तरफ से रिकमेंडेड भी है, आप इसे ट्राई करो, मज़े लो। और कोई नेक्स्ट अपडेट आता है जो कि एंड्रॉयड सिक्सटीन के लिए आया है तो मैं उसे चेक करके वीडियो दूंगा, वर्किंग रहेगा तो, तो उसके बाद आप डिसाइड कर लेना उसे डालना है या फिर नहीं। और विजेट्स वगैरह और बाकी सारी चीज़ें आपकी नॉर्मली है जो काम करती है, तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं आता। इंस्टॉल कैसे करना है, वही हाइब्रिड वाला मेथड है, मैं लास्ट में एक वीडियो ऐड कर दूंगा जिसे फॉलो करके आप इसे इंस्टॉल कर पाओगे अपने फ़ोन के अंदर। तो डिसीजन आपका रहता है, आप अपना ओपिनियन शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। हाइब्रिड रोम को फ्लैश करने के दो तरीके होते हैं, या तो टी डॉलर पी मेथड या फिर पीसी मेथड। तो यहाँ पे पहले टी डॉलर पी देखेंगे फिर पीसी। सबसे पहले फ़ोन को ऑफ करना है, पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपके फ़ोन का रिकवरी ओपन हो जाएगा। जो भी रिकमेंडेड रिकवरी रहेगा उसी का यूज करना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर जो रोम है उसे ब्राउज करना है, सेलेक्ट करके स्वाइप कर देना है। मे भी कुछ रोम में है जो परमिशन मांगता है कि आपको रूट करना है या नहीं, कर्नल फ्लैश करना है या नहीं, तो अगर आता है तो वॉल्यूम अप डाउन का और पावर बटन का यूज करते हुए आप अपना कमांड रन करवा सकते हो और फ्लैश करवा सकते हो, अदरवाइज सिंपली फ्लैश हो जाएगा। अगर फ्लैशिंग के टाइम में कोई भी एरर आता है तो आप सिंपल रिबूट टू रिकवरी करके रोम को रीफ्लैश करो, और ऐसे सिचुएशन में सम टाइम आपका जो टी डॉलर पी या ऑरेंज फॉक्स है वो रिप्लेस हो जाएगा किसी और रिकवरी के साथ, तो उसी रिकवरी का यूज करते हुए आप रोम को फिर से रिफ्लैश कर देना। ध्यान रखना कि आपका रोम सक्सेसफुली फ्लैश होना चाहिए, चाहे वो रिकमेंडेड रिकवरी हो या जो रिप्लेस हुआ है उसके हेल्प से हो। जब कंप्लीट फ्लैश होता है तब एक बार रिबूट टू रिकवरी कर लेना और फाइनल फॉर्मेट कर देना। फॉर्मेट करने के बाद जैसे आप रिबूट करोगे कुछ ही मिनट में आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। ये था हमारा टी डॉलर पी मेथड। अब बात करते हैं पीसी मेथड की। तो उसके लिए फिर से आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो करेगा। अब पीसी पे आना है, जो भी आपका हाइब्रिड रोम है उसे आपको अनजिप कर लेना है। अनजिप करने के बाद उसमें मे बी कई बार आपको इंस्टॉलर फाइल एक देखने को मिलेगा, कई बार चार पाँच देखने को मिलेगा, तो अपने हिसाब से इंस्टॉलर फाइल को पिक कर लेना। और पिक करने के बाद जैसे ही आप इंस्टॉलर को रन करते हो तो कोई सिंपल रोम रहता है तो वो इजीली फ्लैश होने लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं करता। लेकिन कोई भी ऐसा एडवांस रोम रहता है तो उसमें आपको पूछता है कि आपको रोम को डिवाइस को रूट करना है या नहीं, तो उसके अनुसार ऑप्शन आते हैं, जैसे कि यहाँ पे है वन और टू, तो आप अपने नीड के हिसाब से पिक कर सकते हो। अगर आपको रूट करना है तो वन क्लिक करके इंटर कर दो, अगर आपको नहीं करना है तो टू क्लिक करके इंटर कर दो। जैसे कि मैंने वन किया तो अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको क्या से रूट करना है, मैजिक्स या के एस यू नेक्स्ट या फिर के एस यू। तो ए बी सी का ऑप्शन है, अपने हिसाब से आप पिक कर सकते हो। मैं यहाँ पे एग्जांपल के रूप में कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही नेक्स्ट करूँगा उसके बाद आप देखोगे फ्लैश होने लग गया और फिर से पूछ रहा है कि आपको स्टॉक कर्नल डालना है या फिर कस्टम डालना है। तो आप अपने नीड के हिसाब से फिर से यहाँ पे डी और ई में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि ई। अब यहाँ पे कस्टम में दो है, एक आई एस है, एक आर के है। तो उसके अनुसार आप एफ जी जो भी चाहो, मैं यहाँ पे एग्जाम्पल में क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करूंगा अब यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, अब ये फ्लैश करना चालू कर देगा। तो ये जो फ्लैश चालू हो रहा है ना, ये नॉर्मल रोम में ऐसे ही फ्लैश होने लग जाता है विदाउट कुछ पूछे हुए। तो जब तक ये फ्लैश होता है आपको वेट करना है, बैठ जाना है। उसका लास्ट में मैं भी आपसे पूछेगा कि इंटरनल फॉर्मेट करना है या नहीं, तो यस कर देना और इंटर कर देना, क्योंकि ये कंपलसरी होता है। जैसे आपका इंटरनल फॉर्मेट होगा आपका कमांड विंडो क्लोज हो जाएगा, फ़ोन ऑफ होके ऑन होगा और कुछ ही मिनट में आपको बूट एनिमेशन लोगो वगैरह देखने को मिलेगा और आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है, बस फॉलो करते जाना है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।